इनके बारे में देखेंगे कि इनका रोल क्या रहा है मध्यकालीन इतिहास में, Mughal Empire में इनका क्या रोल रहा। तो JAHANGIR का जो नाम था, एक तरह से आप लोग सलीम के नाम से भी जानते हो, अनारकली और सलीम की कहानियाँ बहुत सुने होंगे इनके प्रेम कहानियों के बारे में। तो वही सलीम है, ये आपके अकबर के बेटे हैं, सबसे प्रिय बेटे बोल सकते हो। तो इनका जो जन्म हुआ, इनके बारे में कहा जाता है कि ये जो आपके सलीम चिश्ती थे शेख, उन्हीं के आशीर्वाद से, उन्हीं के कुटिया में आप बोल सकते हो इनका जन्म हुआ था। और इनकी माता का नाम क्या था? इनकी माता का नाम था उजमानी या हरकाबाई बोल सकते हो, जो आप लोग जानते होंगे वो सेम नेम है, उजमानी बेगम या हरकाबाई उनका नाम था। तो ये बहुत लाड प्यार इनको मिला था JAHANGIR जो सलीम थे, और इसी के नाम से ये शेख सलीम चिश्ती के यहाँ आशीर्वाद से जन्मे थे और उन्हीं के कुटिया में जन्मे थे, इसीलिए इनका जो नाम पड़ गया था सलीम पड़ गया था। और अकबर इसे बहुत प्रेम से शेखू बाबा के नाम से पुकारता था। ठीक है, अकबर बहुत जो है लाड प्यार इससे किया, इसीलिए जिसे ज़्यादा लाड प्यार मिल जाता है वो क्या बढ़ता है भाई बंदा, वो बिगड़ जाता है। तो ये भी लाडला जो था बिगड़ गया इनका JAHANGIR, और ये अपने पिता के ही खिलाफ विद्रोह कर देता है, मैंने बताया ही था अकबर में। ठीक, तो ऐसा ही होता है, जब ये अपने पिता के खिलाफ विद्रोह करता है तो इसका भी पुत्र जो होता है JAHANGIR के खिलाफ विद्रोह कर देता है। बाप से ही तो सीखेगा कुछ, जो लड़का होगा वो अपने बाप से ही सीखता है। तो जब ये अपने बाप के साथ जो है विद्रोह किए थे तो इनका भी जो बेटा है वो अपने बाप के साथ विद्रोह कर देता है। ये सब हम चीज़ें हम देखेंगे एक एक करके। अब भैया जो इनकी मदर का नेम है उजमानी, जिसे हरकाबाई के नाम से जानते हो, और इनके जो गुरु थे, जो जिनको ये गुरु मानता था, वो अब्दुल रहीम खाने खाना, बैरम खां का जो बेटा था, ये अब्दुल रहीम खाने खाना उनका गुरु था। अब ये बड़े होते हैं और इनके बड़े होते हैं तो इन्हें की शादी उदी जो है अकबर कराता है। तो शादी में देखिए कितनी इन्होंने शादियां की थी। तो एक पहला आपका मैं बता दूं कि जो सलीम था, इनकी विवाह जो 1585 में अमेर के राजा मान सिंह, अमेर के राजा जो भगवान दास थे उनकी पुत्री और मान सिंह की बहन, ठीक है, मान सिंह की बहन और भगवान दास की पुत्री से इनका विवाह होता है। उनका नाम होता है मानबाई। क्या नाम होता है? मानबाई। और इन्हीं से जन्म लेता है कौन? खुसरो, जो अपने पिताश्री के खिलाफ, मतलब कह सकते हो JAHANGIR के खिलाफ विद्रोह कर देता है गद्दी के लिए। ठीक, उसमें इसके साथ साथ मान सिंह भी रहते हैं और अजीज कोका, जिसको मैंने बताया था आपको जब मनसबदारी बताया था, मान सिंह और अजीज कोका को 7-7 हजार की मनसब पे जो है अकबर रखा रहता है। ठीक, तो यही लोग इनका साथ देते हैं और साथ ही साथ इनको जो पांचवें गुरु रहते हैं उनका भी जो है सिख गुरुओं का इनका आशीर्वाद मिला रहता है। तो इसलिए विद्रोह करने के लिए जो है सोचते हैं, वो आगे हम देखेंगे। दूसरा जो इनका विवाह हुआ था वो उदय सिंह जो मारवाड़ के राजा थे, उनकी पुत्री जो थी, क्या नाम था, जगत गोसाई, जिसे जोधाबाई बोल सकते हो, उनके साथ हुआ था, जिनसे आपके खुर्रम पैदा हुए थे, जिन्हें आप सभी लोग शाहजहां के नाम से जानते हो, जिसके इसके बाद अगला हम सेशन जो करेंगे वो इन्हीं पे करेंगे, ठीक। और तीसरा पुत्र जो इनका हुआ था वो परवेज था, जो साहिब ए जमाल से हुआ था। और बोला जाता है चौथा जो पुत्र था सहरयार, ठीक है, इसका भी रोल मिलेगा आपको, मैं बताऊंगा जब नूरजहां का गुट बनता है उसमें। ये एक रखैल से इनके हुआ था, उनका ये पुत्र था, क्या नाम था, सहरयार। और एक बीबी और इनकी ये भी थी जिसे आप लोग सभी लोग फेमस जानते हो, नूरजहां, जिसका नाम बचपन का क्या रहता है, पहले क्या नाम रहता है, मेहरुन्निसा। ये शेरे अफगान की विधवा थी। जो शेरे अफगान कौन था, ये शेरे अफगान अली कुली खां था। अली कुली खां ये मैंने आपको बताया है, आप ध्यान से देखोगे जब मैं आपको अकबर पढ़ा रहा था, पानीपत का युद्ध बता रहा था, उसी समय ये अली कुली खां हेमू का जो आप एक बोल सकते हो जो तोप खाने वाली सेना थी उसको अपने कब्जे में कर लेता है। इसी वजह से हेमू जो है पानीपत का युद्ध हार जाता है, ठीक है। तो वही अली कुली खां है, जब शेर वो एक मारा आता है तभी उसे शेर खां की अफगाने शेर की जो है उपाधि मिल जाती है। उन्हीं की जो ये बोला जाता है मेहरुनिसा जो है उनकी विधवा थी, ठीक। और ये जो मेहरुनिसा थी, जब इनकी शादी हो जाती है JAHANGIR से, तो ये एक तरह से समझ लो कि JAHANGIR को अपने कब्जे में कर लेती है, JAHANGIR को आप क्या करती है, गुलाम बना लेती है, बीवी का गुलाम जिसे बोल सकते हो, जो वो कहती है वही JAHANGIR करते हैं। इनके नाम से सिक्के होने लगते हैं, जो शाही संदेश भेजे जाते हैं उनमें भी इनके सिग्नेचर होने लगते हैं। तो ये एक तरह से अपना गुट अलग ही राज दरबार में बना लेती हैं कि अब JAHANGIR अगर हटता है, JAHANGIR की मृत्यु के बाद जो सत्ता होगी वो हमारे हाथ में होनी चाहिए कि मैं ही चला सकूं। जैसे आपको मैंने अकबर बताया कि अकबर में महान अंगा का जो पेटीकोट शासन था उसमें क्या था, औरतों का शासन था। औरतें जो हैं पूरे पूरे सत्ता को हाथ में ले ली थी और सत्ता का संचालन कर रही। तो सेम ऐसा ही फेज यहाँ भी आता है जब नूरजहां गुट बनता है, उसमें इनकी माँ रहती हैं, इत्मदौला रहता है, उनके पिता रहते हैं, आसाफ खां जो होता है इसका भाई रहता है, और साथ ही साथ खुर्रम भी रहता है। खुर्रम क्यों रहता है? क्योंकि जो नूरजहां का भाई की जो बेटी होती है जिसे मुमताज बोल सकते हो, उनका जो ब्याह होता है वह किससे हो जाता है, शाहजहां से होता है, ठीक। तो इसी वजह से कुछ दिन तक ये गुट में रहता है, मगर जब देखता है उस नूरजहां के गुट में कि नूरजहां खुद ही पावर चाहने वाली है JAHANGIR के बाद, तो खुर्रम को, शाहजहां को एहसास होता है ऐसा रहा तो मैं तो सिर्फ कठपुतली बन के रह जाऊंगा। इसीलिए उस गुट को खुर्रम छोड़ देता है बाद में और विद्रोह करता है, ठीक है। तो वो सब हम पढ़ेंगे एक एक करके देखेंगे। तो अभी हम यहाँ आ गए थे भैया कि जो मानबाई थी वो सलीम उसे शाह बेगम कहकर जो है बुलाता था। और ये मानबाई जो थी, इनके जो हरकतों से इतना मतलब इस एक तो कहा जाता है कि JAHANGIR ने शराब पर बैन लगाया था और अपने आप पर बैन लगा ही नहीं पाया। क्यों? क्योंकि शराब का इसे इतना भारी लत पैदा हो गया था कि बिना शराब के ये एक भी दिन रहता नहीं था। इस वजह से इससे तंग आके मानबाई ने आत्महत्या कर लिया। ठीक है, सलीम से तंग आकर मानबाई ने आत्महत्या कर लिया। आगे बढ़ जाते हैं। ऐसा नहीं था कि अकबर के सिर्फ एक सलीम ही पुत्र था, और भी पुत्र थे, मगर वो समय के पहले ही क्या हुए, उनका स्वर्गवास हो गया। जैसे कौन था, दानियाल था और एक मुराद नाम का इनका बेटा था अकबर का। इनकी मृत्यु पहले हो चुकी थी। तो राजा बनने का जो श्रेय आता है वो मेन किसे जाता है, आपका JAHANGIR को जाता है। तो 3 नवंबर 1605 को आगरा के किले में सलीम का जो है राज्याभिषेक होता है और सलीम जो है आपका नूरुद्दीन मोहम्मद JAHANGIR बादशाह गाजी के उपाधि से गद्दी पर बैठता है। ये याद रखना, क्या है ये, नूरुद्दीन मोहम्मद JAHANGIR बादशाह गाजी, गाजी लगा हुआ है, गाजी की उपाधि इसने मुगल में ये धारण किया। फिर उसके बाद किसके, Babur के बाद, ठीक। तो इससे इसका राज्याभिषेक होता है। JAHANGIR गद्दी पर बैठते ही क्या करता है, आगरा के किले की शाहबुर्जी से लेकर आपके यमुना नदी के किनारे एक खड़े पत्थर, ठीक है, के बीच में एक सोने की जंजीर बनवा देता है, जिसमें आपके 60 घंटे बोले जाते हैं, लगाए जाते हैं। वो इसका प्रतीक होता है कि अगर इनके दरबार में कोई न्याय मांगने आता है तो उस घंटे को बजाएगा, उस जंजीर में जो घंटे लगे हैं, तो इससे पता चल जाए कि ये दरबार में कोई न्याय मांगने आ रहा है। ठीक है, तो ये आपसे क्वेश्चन भी यहाँ से पूछता है कि जंजीर जो बोला जाए, न्याय की जंजीर किसने बनवाई थी, किसने लगवाई थी अपने दरबार में, तो याद रखना मुगल में इसने लगवाया था। और दिल्ली सल्तनत जब मैंने आपको पढ़ाया था तो उसमें कौन लगवाया था, इल्तुतमिश लगाया था। तो दोनों पे अलग अलग जो जगह है, दिल्ली सल्तनत में पूछे तो इल्तुतमिश का था और आपका Mughal Empire में पूछे तो JAHANGIR था। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। ठीक, JAHANGIR के गद्दी पर बैठते, जब JAHANGIR गद्दी पर बैठा तो मैंने बताया ना 1606 में खुसरो ने विद्रोह कर दिया, क्योंकि इसे भी ऐसा लगता था कि मैं राजगद्दी पर बैठ सकता हूं। और इसे चढ़ाने वाला कौन था, इसे चढ़ाने वाला इसका मामा था मान सिंह। ठीक है, मान सिंह और अजीज कोका इसको साथ मिलते हैं। वो कहीं ना कहीं कहते हैं कि तुम्हारे अंदर जो है राजा बनने की काबिलियत है। तो इसी वजह से जब ये JAHANGIR को पता चलता है तो मान सिंह और कोका और ये खुसरो, ये लोग जब नहीं बन पाता है राजा तो ये भाग खड़ा होता है बंगाल की तरफ। फिर बाद में JAHANGIR के कहने पे सेनापति इसे लेकर आते हैं और इसे जो बोल सकते हो आधा कैद में रख देते हैं खुसरो को। और जो अजीज कोका होता है वो तो JAHANGIR से माफी वोफी मांग लेता है और उन्हें अपना जो है राजा मान लेता है। मान सिंह को भी ये क्षमा कर देते हैं JAHANGIR. फिर जो है ये खुसरो जो है इसके दिमाग में चलता रहता है। जब ये 16-17 साल का होता है तो ये क्या करता है, आधा कैद रहता है, पूरी बंदाइश नहीं होता है कि हाँ पूरी तरह इसे कारावास में डाल दिया जाए। ये होता है कि देखा जाए कि सैनिकों में नज़र में रहे कि ये महल से भाग ना पाए। ऐसे ही मौका पाता है एक समय खुसरो और महल से भाग निकलता है और भागते भागते ये कहाँ पहुंच जाता है, लाहौर पे पहुंच जाता है। लाहौर के जो किलादार होते हैं वो किले को खेलते नहीं है और जब JAHANGIR को ये बात पता चलती है तो अपने एक सैनिक को खुसरो के पीछे भेज देता है और वो खुसरो और JAHANGIR की जो सैनिक है उसके बीच जालंधर में एक युद्ध होता है और उस युद्ध में ये परास्त हो जाते हैं खुसरो और इन्हें ले आया जाता है। और इनका जो है क्या करता है JAHANGIR, इनकी आंखें जो है फुड़वा देता है और इन्हें कारावास में डाल देता है। समय बीतता जाता है और इनके साथ जो थे अर्जुन देव, ठीक है, जो इनकी सहायता किए थे भागने में एक तरह से बोल सकते हो, क्योंकि ये अपने सपोर्टरों को एक तरह से अर्जुन देव 12,000 इनके खिलाफ जो है सपोर्टर खड़ा कर देते हैं। तो इसके वजह से JAHANGIR अर्जुन देव को भी कसता है सिकंजा कि भैया आपने राजद्रोह किया है, इस वजह से आपको 2 लाख रुपए का जुर्माना देना पड़ेगा। लेकिन अर्जुन देव जो है वो जुर्माना देने से मुकर जाते हैं, जिसके वजह से JAHANGIR क्रोध में आ जाता है और उसे फांसी पर लटका देता है। तो ये आपसे पूछता है सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव की मृत्यु किसने कराई, तो JAHANGIR ने कराई। ठीक है, इसे तो अंधा बना दिया। अंधा बनाने के बाद एक समय बीतता है, बीतता है और जब दक्षिण के अभियान में जाना होता है तो खुर्रम कहता है अपने पिताजी से, JAHANGIR से, शाहजहां कहता है कि पिताजी खुसरो को भी हम साथ में लेकर चलेंगे दक्षिण अभियान में, क्योंकि कहीं ना कहीं खुर्रम को लगता है कि खुसरो जब तक जिंदा है तब तक हो सकता है कि ये गद्दी जो है, गद्दी के लिए लड़ाई होती रहे। अगर JAHANGIR कहीं मरता है तो JAHANGIR के बाद जो है खुर्रम का ही तो एक तरह से बोल सकते हो राजा बनेगा। लेकिन खुसरो के रहते अभी खुर्रम को शांति नहीं मिलती, वो कहता है इसे मारना ही सबसे बेहतर तरीका है। तो JAHANGIR भी खुर्रम को कहते हैं ठीक है बेटा लेते जाओ खुसरो को भी साथ में, और लेके जाता है और खुसरो को वो अपने एक सैनिक से गला घोट के उसको मरवा देता है। तो खुसरो का चैप्टर भी एक तरह से खत्म हो जाता है। ठीक है, अब आगे बढ़ जाते हैं। JAHANGIR ने जो आपका बताया आपके अबुल फजल थे जिनको मरवाया था, या अकबर के जो आईने अकबरी लिखे थे नवरत्न में थे से, उनको इसने मरवा दिया था। और जो इनको मारा था वीर सिंह बुंदेला, उसको अपने राज दरबार में अच्छा पद दिए थे, अच्छी पोस्ट दिए थे। और यहाँ से क्वेश्चन भी आपसे पूछता है, ऐसा नहीं है छोटा सा फैक्ट है, पूछा कि वीर सिंह बुंदेला को किस राजा ने सम्मानित किया था, तो वो कौन था? JAHANGIR था Mughal Empire में, ठीक है, तो याद रखना। चलो आगे बढ़ जाते हैं। ये बताया गुरु अर्जुन देव, इन्हीं को क्या करता है वो फांसी पे चढ़ा देता है JAHANGIR. उसके बाद से आगे देख लेते हैं, ये सब मैंने आपको बता दिया। अब JAHANGIR के साम्राज्य विस्तार के बारे में थोड़ा सा जिक्र कर लें, क्योंकि जो विद्रोह हुआ पहला उसे तो शांत कर दिया इसने। अब क्या करता है JAHANGIR, गद्दी पर बैठते 1605 में शाहजादा परवेज, ठीक है, जो शाहजादा परवेज हैं इनको कहाँ भेजता है? इनको आपको मेवाड़ विजय के लिए भेजता है, क्योंकि मेवाड़ ही ऐसा था जो अकबर पूरी तरह से विजय नहीं कर पाया था, क्योंकि चित्तौड़ किला जो किला था वो अकबर ने जीत लिया था। अब पूरी तरह से बोला जाए कि मेवाड़ जीता तो वो पूरी तरह से नहीं जीत पाया था, क्योंकि आपके जो राणा प्रताप थे वो उनको जीतने ही नहीं दिए, ठीक, हर बार छिपके युद्ध करता था, हर बार जो है मुगल सैनिक जो है हार जाती थी, तो सिर्फ चित्तौड़ तक अधिकार था मुगलों का। तो अब वो पूरी तरह मेवाड़ पर विजय प्राप्त करने के लिए जो है अब जाता है, परवेज को भेजता है JAHANGIR. और परवेज भी क्या होता है, बीच में ही एक युद्ध होता है उसमें हार कर चला आता है, क्योंकि उसी समय सेम टाइम पे 1605 ही है, 1606 वाली बात खुसरो वाली बात है कि वो भी विद्रोह कर देता है, तो JAHANGIR यहाँ से तुरंत उसे परवेज को बुला लेता है, जिसके कारण फिर से जो है मुगल क्या होते हैं, मेवाड़ को नहीं जीत पाते हैं। और उस समय मेवाड़ के जो शासक थे वो अमर सिंह थे, राणा प्रताप के जो पुत्र थे, ठीक है। फिर बाद में क्या होता है कि 1608 में JAHANGIR जो है महावत खां को भेजता है, 1609 में अब्दुल्ला खां को और 1613 में खुर्रम को। मतलब ये महावत खां भी आते हैं, इनसे भी कुछ नहीं होता है, मेवाड़ पर अधिकार ये भी नहीं कर पाते हैं। और 1609 में अब्दुल्ला खां आते हैं, ये भी कुछ नहीं कर पाते हैं। और 1613 में जब खुद JAHANGIR और खुर्रम मेवाड़ की तरफ निकलते हैं तो 1613 में खुर्रम जो है सेना का नेतृत्व करके मेवाड़ पर अभियान करता है। उसी समय जो अमर सिंह के बेटे जो होते हैं करण सिंह, वो अपने पिता को समझाते हैं, साथ ही साथ और भी जो राजपूत के सरदार थे मेवाड़ के, वो समझाते हैं कि हम तो इनसे जीत नहीं पाएंगे, इससे बढ़िया है कि कुछ संधि ही कर लें। तो वही आपका चित्तौड़ की संधि होती है यहाँ पर। और क्वेश्चन भी आपसे यहाँ से उठाता है कि चित्तौड़ की संधि कब हुई थी, तो याद रखना 1615 में चित्तौड़ की संधि हुई थी राणा अमर सिंह और मुगल बादशाह JAHANGIR के बीच में, ठीक है। तो अब यहाँ संधि हो जाती है अमर सिंह के बीच, तो ये होता है कि संधि में कहा जाता है कि ठीक है आप मुगल अधीन हो जाएंगे, आपको चित्तौड़ भी वापस कर दिया जाएगा, मगर जो भी यहाँ से होगा प्रॉफिट लॉस जो भी होगा उसमें हमें कुछ ना कुछ हिस्सा चाहिए। उस पर सभी लोग राजी हो जाते हैं और सब कुछ इन्हें वापस दे दिया जाता है चित्तौड़, और पूरी तरह ये मेवाड़ पे राज करने लगते हैं। लेकिन अमर सिंह को कहीं ना कहीं ये गिल्टी फील होने लगती है कि मैं मुगल के खिलाफ क्या हो गया, एक तरह से घुटने टेक दिया, क्योंकि मेरे पिता श्री राणा प्रताप ने कभी घुटने नहीं टेका था, ठीक है, उनसे हार नहीं माना था। इस गिल्टी के कारण क्या करते हैं भाई साहब, ये अपने राजपाट को अपने बेटे करण सिंह के हाथ में सौंप कर ये एक तरह से वनवास चले जाते हैं, ठीक है। चलो तो ये बात यहाँ हो गई। अब ये मेवाड़ भी जीत गए, कौन, मुगल आपके। आ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। JAHANGIR के दक्षिण विजय के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। दक्षिण में इसने अभियान किया। 1617 में खुर्रम ने अहमदनगर अभियान पर भेजा गया और स्वयं वो मांडू पहुंच गया। कौन, JAHANGIR मांडू पे पहुंचकर अभियान किया। और खुर्रम को कहां भेजा था, अहमदनगर पर भेजा था, जहां अकबर ने आक्रमण किया था मगर पूर्ण रूप से इसे अपने में नहीं किया था। फिर वहां के राजा से इनकी संधि होती है, अहमदनगर से जो मुगलों से संधि होती है, और वहां से ये लोग फिर से क्या करते हैं, वापस चले आते हैं। और उसी खुशी में JAHANGIR जो है खुर्रम को शाहजहां की उपाधि देता है। जब ये संधि करा देते हैं दोनों के बीच, अहमदनगर के जो आपके राजा रहते हैं और JAHANGIR के बीच जब संधि हो जाती है मुगलों के बीच और अहमदनगर के बीच में, तो यहाँ पे खुश होकर JAHANGIR खुर्रम को शाहजहां की उपाधि देता है, ठीक है। और ये फिर से इतिहास में शाहजहां के नाम से प्रसिद्ध हो जाते हैं। और साथ ही साथ जो बीजापुर के शासक थे जो है ना, उनको क्या क्या उनको कौन सी उपाधि देता है, फर्जंद की उपाधि। इसका मतलब होता है पुत्र, वो अपना पुत्र बताता है उनको, ठीक है, बीजापुर के जो शासक होते हैं। 1621 में JAHANGIR ने अपना दक्षिण अभियान समाप्त कर दिया, पूरा का पूरा 21 तक ये समाप्त हो गया। और इसी के बाद 1623 में मैंने बताया शाहजहां ने विद्रोह कर दिया था। 22 और 23 में शाहजहां ने विद्रोह कर दिया और 26 में आपके महावत खां ने विद्रोह किया था। वही महावत खां है इनका सेनापति, वो भी विद्रोह कर लिया था और JAHANGIR को कैद कर लिया था। वो तो नूरजहां का गुट इन्हें जो है वापस JAHANGIR को छुड़ा के ले आता है महावत खां के विद्रोह में। तो ये 1623 में शाहजहां ने विद्रोह क्यों किया, ये मैंने आपको थोड़ा सा इंट्रो बता दिया था कि जो नूरजहां का गुट था वो कहीं ना कहीं एक तरह से शासन में हस्तक्षेप कर रहा था, मतलब शासन को अपने हाथों में ले रहा था। तो शाहजहां को ऐसा लगा तो हो सकता है मेरे हिस्से की मैं जो गद्दी की सोच रहा हूं कि मैं राजा बनने की सोच रहा हूं, हो सकता मैं ना बनूं। और सहरयार जो एक तरह से बोल सकते हो कि आपका JAHANGIR का पुत्र था, वो राजा बन जाए और उसके राजा बनते ही नूरजहां अपनी हुकूमत चलाने लगे। इसी वजह से शाहजहां उस गुट को छोड़ता है और क्या करता है, JAHANGIR के खिलाफ विद्रोह कर देता है। ये विद्रोह का दमन हो जाता है और दमन करने वाला और कोई नहीं, महावत खां ही होता है। और फिर महावत खां खुद विद्रोह कर देता है। ये सब हम देखते हैं जब नूरजहां के गुट के बारे में जिक्र करेंगे। चलिए, और देख लेते हैं, JAHANGIR के शासनकाल में 1622 में फारस के शाह, जो राजा होते हैं 1622 में फारस के, वो कंधार को मुगलों से छीन लिया। जो कंधार था उसको मुगलों से छीन लेता है। कंधार आपके काबुल और कंधार, उस पर किसका राज हो जाता है? फारस के राजा का जो है एक तरह से राज हो जाता है। ये कंधार इनके हाथों से मुगलों से निकल जाता है। और 1623 में शाहजहां के विद्रोह को दबाने के मुख्य श्रेय महावत खां को जाता है, ये याद रखना। इसी प्रकार 28 अक्टूबर 1627 को JAHANGIR की मृत्यु हो जाती है और उसे लाहौर के निकट शाहदरा नामक जगह पर दफना दिया जाता है, रवि नदी के किनारे। ठीक, और इसी के साथ ये जो अपना पूरा सफल अभियान किए थे उसमें इन्होंने पंजाब में जो पंजाब का जो किला था उसे भी, कांगड़ा जो जगह था एक, उसे भी जीता था। ठीक, तो ये बोला जाए आपसे कांगड़ा विजय JAHANGIR किस टाइम किया था, तो याद रखना 1620 में JAHANGIR ने कांगड़ा पर भी विजय प्राप्त की थी। और अब एक तरह से हम देखेंगे JAHANGIR के बारे में, उनकी धार्मिक नीति के बारे में पढ़ेंगे कि कैसे थे ये। ये भी अपने पिता की तरह ही थे कि ये भी सभी धर्मों को एक साथ लेकर चलने वाले व्यक्ति थे। ऐसा नहीं था कि मुसलमानों का ज़्यादा फेवर करते थे और हिंदुओं का नहीं करते थे। ये सभी को एक समान, सभी धर्मों के प्रति उदार थे। इसीलिए इन्होंने कभी कभी जो है कलाई पर अपनी राखी बनवाई थी। ठीक है, तो इससे ये पता चलता है कि हिंदुओं पर भी ये हिंदुओं के प्रति भी उदार थे। उसके बाद से JAHANGIR ने दिवाली पर जुआ खेलने के लिए इजाज़त दे दिया था। और साथ ही साथ और देख लो, JAHANGIR अकबर की तरह ब्राह्मणों की ओर और मंदिरों के लिए क्या करता था, दान भी देता था। मंदिर बनवाना हो, मंदिर में कुछ भी चाहिए, घटा बढ़ा कुछ भी, उसके लिए पैसा भी दिया करता था। इसके अलावा अकबर द्वारा गौ हत्या पर इसके जो अकबर द्वारा गौ हत्या पर रोक लगाया गया था उस परंपरा को इसने जारी रखा, ऐसा नहीं कि फिर बाद में उसे बंद कर दिया। ठीक, JAHANGIR ने श्रीकांत नामक हिंदू को हिंदुओं का जज बना दिया था। ठीक है, उसे, ताकि ये सहूलियत हो महसूस करें हिंदू कि उन्हें किसी मुसलमान की कृपया का मोहताज ना होना पड़े। ठीक है, कि अगर न्याय अगर करना है किसी हिंदुओं के प्रति तो हिंदू जज ही बना दिया था, तो ऐसा ना हो कि मुस्लिम जज हो और फैसला सुनाए तो मुस्लिमों के फेवर में सुनाए। ठीक, तो यहाँ इसने ये भी काम किया, हिंदू और मुस्लिमों को अपने जो है दरबार में जो पोस्ट होता था वो बराबर के हिस्से में दिया था। चलो आगे बढ़ जाते हैं। इसे इतिहासकार कुछ बोलते हैं कि इसने कुछ इस्लाम के पक्ष में भी कार्य किया था। जैसे कुछ घटनाएं ऐसी हैं जो ये बता देती हैं कि इस्लाम के फेवर में था कुछ ना कुछ। वो कौन सी घटनाएं थी? राजौरी के हिंदुओं को दंड दिया क्योंकि वे मुस्लिम लड़कियों से विवाह करके उन्हें हिंदू बना लेते थे।
इस कारण से वहां के जो हिंदू थे उनको ये JAHANGIR ने दंड दिया था। साथ ही साथ कांगड़ा के किले में जीतने के बाद वहां उसने गाय कटवाकर जश्न मनाया। और ये क्या कहा गया था, अभी आपसे मैंने बात किया कि कहा गया था कि जो गौ हत्या थी उस जो अकबर ने चलाया था उस पर बैन किया था, उसे ये भी जारी रखता है। लेकिन कुछ इतिहासकार कहते हैं कि नहीं, इसने जब कांगड़ा विजय किया तो वहां का जश्न जब मनवाया तो वो गाय काट कर ही उनके मांस को भून कर खाने की वजह से ये कुछ इतिहासकार बोलते हैं कि ये ऐसा सही नहीं था। अब क्या था क्या नहीं वो तो उस समय का बताएगा आपका। ठीक, चलिए आगे देख लेते हैं। अजमेर में स्थित वारा मंदिर की मूर्तियों को उसने तालाब में फिंकवा दिया था। तो इसलिए कुछ इतिहासकारों का अलग अलग इसके लिए मतभेद है कि ये हिंदुओं के प्रति उदार था या नहीं था, वो तो इतिहासकार ही आपके समझेंगे। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं नूरजहां के गुट के बारे में। मैंने नूरजहां के बारे में बता दिया कि अली कुली खां शेरे अफगान की विधवा थी, ठीक है, और इनका वर मतलब 17 की उम्र में इनका जो है विवाह हो गया था अली कुली खां से। फिर बाद में कहा जाता है, इतिहास का कहते हैं कि जो शेरे अफगान थे उनकी हत्या JAHANGIR ने करा दी थी। और एक समय क्या होता है कि आपका नवरोज का त्यौहार आता है, उसी नवरोज के समय में आपके JAHANGIR इनको नूरजहां को देखते हैं और फ्लैट हो जाते हैं एक तरह से। क्यों हो जाते हैं भैया कि इनकी माँ नाम रहता है अस्ताब बेगम, ठीक है, और उन्हें आप लोग जाने उनसे जो है क्वेश्चन भी पूछता है, वो गुलाबों से इत्र निकालने में काफ़ी फेमस होती हैं। तो जब त्यौहार होता है तो नूरजहां से वो कहते हैं कि बेटी नूरजहां, तुम जब जाना आज त्यौहार में तो ये परफ्यूम लगा लेना, किसी के पास तो है नहीं परफ्यूम की खोज तो मैंने ही किया है, ठीक, तो परफ्यूम लगा लेना ताकि JAHANGIR जैसे ही तुम्हारे आसपास से गुजरे तो एकदम फ्लैट हो जाए और सिर्फ तुम्ही को ही देखता रहे। तो ऐसा ही हुआ नवरोज के त्यौहार में आपका जब सभी लोग मिले तो JAHANGIR जब इनको देखता है नूरजहां को तो वो क्या हो जाता है, फ्लैट हो जाता है और कहता है कि इस पूरे जहां में तुम्हारे जैसा नूर कोई नहीं, ठीक है, मतलब यहीं से नाम उसे दे दिया नूरजहां, ठीक, तो नूरजहां नाम पड़ गया और नूर महल जो है एक तरह से उन्हें उनका नाम दे देता है, क्योंकि पहले उनका नाम क्या रहता है, मेहरुनिसा रहता है, ठीक। चलिए आगे देख लेते हैं। अब तो भैया उनकी शादी हो गई नूरजहां से, क्योंकि पसंद आ गई थी तुरंत ही। तो अब शादी होने के बाद 1613 में नूरजहां को बादशाह बेगम बनाया गया। अब इनका देखिए रोल कैसे हो जाता है, ये JAHANGIR को अपना गुलाम बना लेती हैं, ठीक है।
मैं तो बीबी का गुलाम बन के रहूंगा, ये वाला हालत हो गया भैया इनका JAHANGIR का, ठीक है। तो अब जो भी होता था, जितने भी शाही आदेश पारित होते थे उसमें नूरजहां के सिग्नेचर होते थे, जितने सिक्के चलाए जाते थे उसमें नूरजहां के फोटो होते थे, कोई भी काम अब नूरजहां के अलावा नहीं होता था। अब इसी सबको देखकर जो नूरजहां गुट में शामिल था, कौन आपका खुर्रम, वो क्या किया, इस गुट को छोड़ देता है। कौन कौन था ये देख लो नूरजहां गुट में, उनके पिता इत्माउद्दौला, माता असमत बेगम। यहाँ से एक फैक्ट है, असमत बेगम ने ही परफ्यूम का, याद रखना बच्चों, परफ्यूम से आपसे क्वेश्चन पूछता है कि परफ्यूम का जो है खोज किसने किया था, तो असमत बेगम ने किया था। गुलाबों से इत्र निकालने में ये माहिर थी। और आपके आसफ खां, ये कौन थे, इन्हीं के भाई थे नूरजहां के, और शाहजहां था, ठीक है, शाहजादा खुर्रम। लेकिन बाद में ये इस गुट को छोड़ देता है और इस गुट को छोड़ के ही विद्रोह करता है। फिर नूरजहां ही महावत खां को भेजती है कि जाओ और उसके विद्रोह को शांत करो, और वहां पे वो शांत हो जाता है और JAHANGIR से माफी मांगता है। मगर JAHANGIR कहता है कि तुम अपने बच्चों को एक तरह से बोलो कि ये हमारे कैद में रहेंगे, तुम्हें मैंने क्षमा कर दिया। तो वहां पे एक तरह से बोलो घूस के तौर पे चाहे कुछ भी तौर पे अपने बच्चे दोनों को, दारा शिकोह औरंगजेब को JAHANGIR के जो है हवाले कर देता है और इस तरह इनका जो है विद्रोह का दमन हो जाता है। फिर बाद में 1626 में आपका कौन निकल के आता है, महावत खां आता है और वो JAHANGIR को कैद कर लेता है। और JAHANGIR को कैद करने के बाद अब नूरजहां दिमाग लगाती हैं और नूरजहां जो है क्या करती हैं, किसी तरह अपने पिताश्री को, माताश्री और अपने भाई को लेकर जाती हैं और उन्हें कैद से छुड़ा लेती हैं और महावत खां को सजा दी जाती है। तो यहाँ से महावत खां का आपका बोला जाए 1626 के आसपास इनका विद्रोह हुआ था, ठीक है। चलिए तो अब इसके बारे में जिक्र कर लेते हैं JAHANGIR के दरबार में आए हुए विदेशी, क्योंकि भैया मैंने बता दिया था कि समकालीन अकबर के 1600 में आपका कौन थी, रानी एलिजाबेथ, ठीक है। और वहीं 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी का फॉर्मेशन हो चुका था और व्यापार करने के लिए वो अब अलग अलग देशों में सोच रहे थे। उसी समय की बात है, 31 दिसंबर आपका बात करें हम तो एलिजाबेथ के पास आपके एक जाते हैं साहब और उनसे जो है कहते हैं कि रानी साहबा मुझे आप मंजूरी दीजिए कि मैं जाके भारत में ये आज्ञा लेके आऊं कि वहाँ पे हम ट्रेड कर सकें, ठीक है। तो पहले तो रानी को अपने बस में करता है वो कि हाँ ये मुझे अनुमति दे दें, ठीक। जब वो अपने उनके वश में हो जाती हैं तो एक तरह से बोला जाए तो विलियम्स हॉकिन जो थे, जेम्स, ब्रिटिश राजा जेम्स प्रथम, ये राजा जो साहब थे ये रानी से क्या करते हैं, एक दो जो है जाम लेते हैं साथ में और रानी इनके फेवर में आ जाती हैं। तो इन्हीं का एक तरह से दूत था, राजदूत कौन, विलियम्स हॉकिंस। ये JAHANGIR के दरबार में जाता है। कहाँ पहुंचता है, आगरा में पहुंचता है और थोड़ा ये बोला जाए कि अपने शब्दों से बहुत कड़ा था। जब दरबार में पहुंचा तो कहा है JAHANGIR, हमें यहाँ व्यापार करना है और देना हो तो दो ऑर्डर नहीं तो बताओ। अब ऐसे कोई कोई बोलेगा तो अब ये कहाँ से देगा। तो इसने कहा ठीक है भैया, आप व्यापार तो JAHANGIR भी चाहता था, अपने राज्य को विकसित करना चाहता था। वो कहा ठीक है, थोड़ा गुस्सा हुआ, कहा ठीक है ऐसा है, तुम्हें व्यापार करने की अनुमति मैं देता हूं, मगर यहाँ ट्रेडिंग सेंटर खोलने की अनुमति मैं नहीं दे पाऊंगा भाई साहब, तुम्हारा जो रुत रवैया है ना वो मुझे बर्दाश्त नहीं होगा। ठीक, चलो। और ये जो आए रहते विलियम हॉकिंस से पूछता आपसे कि ये हेक्टर नामक जहाज से कहाँ आते हैं, आपके इंडिया में आते हैं। तो ये हेक्टर नामक जहाज याद रखना भाई, ये पूछा गया है क्वेश्चन आपसे। ठीक, तो अब तो ये चला जाता है, ऐसा नहीं कि तुरंत आया और तुरंत चला गया, कुछ समय व्यतीत किया, 2-3 साल व्यतीत किया। उसी में JAHANGIR ने कहा भैया बहुत तुम खड़ूस इंसान हो, शादी उदी कर लो, थोड़ा मौज मस्ती करो। तो खुद ही JAHANGIR ने आर्मेनिया की एक स्त्री से उसका विवाह कराया था और इसे इंग्लिश खां की उपाधि जो है दिया था। ठीक, अब ये चले जाते हैं, इनसे काम नहीं बनता है। एलिजाबेथ के साथ सामने जाके कहते हैं ऐसा है मैडम साहिबा, जो है JAHANGIR ने हमें ट्रेडिंग सेंटर खोलने से तो मना कर दिया, अब आगे का क्या है? तो आगे का जो है मैडम साहिबा जो है बहुत अच्छा किसी और इंसान को ढूंढती हैं कि बहुत अच्छा हो, जो JAHANGIR से बहुत जल्दी जो है ट्रेडिंग सेंटर खोलने का जो है पत्र हासिल कर ले कि वहाँ पे हम लोग व्यापारिक सेंटर खोल लें। तो ऐसे एक इंसान मिल जाते हैं आपके रो, थॉमस रो, नाम ही रोना लिखा है तो रोके के गिड़गिड़ा के JAHANGIR को आपको क्या कर लेते हैं, मना लेते हैं। ठीक है, तो सर थॉमस रो 1615 में आपके कहाँ पहुंच जाते हैं, अजमेर पहुंच जाते हैं। और वहां पे गिर उड़ के उनके दरबार में JAHANGIR भाई साहब आपके चरणों में मेरा स्पर्श है कि किसी तरह हमें जो है यहाँ पे ट्रेडिंग सेंटर खोलने का जो क्या कर दो, अनुमति दे दो। तो ये भैया जैसा नाम रोने गाने वाला वही काम किया। 1615 में आपका आता है और 1616 में शायद ये JAHANGIR के दरबार अजमेर में इसकी भेंट होती है। ठीक, और वहां से इसे जो है पत्र मिल जाता है कि भैया आप ट्रेडिंग सेंटर यहाँ खोल सकते हो। ठीक, उसके बाद से बादशाह के साथ ये मांडू, अहमदाबाद और अजमेर जैसे अनेक स्थानों पर गया होता है। बादशाह के साथ शिकार खेलने भी गया होता है। ये आपके जो थॉमस रो हैं काफी घुल मिल जाते हैं बादशाह के साथ, तो ये इनके साथ जहां जहां आपके बादशाह जाते हैं वहां वहां ये भी उनके पीछे पीछे दौड़ते रहते हैं। वह आगरा में एक वर्ष तक रहा था। ठीक है, कौन? आपके थॉमस रो, ये आगरा में एक साल अपना बिताया था। उसके बाद से बात कर लेते हैं अब पीटर मुंडी इटली का यात्री था। ये किसके समय में हमें आया था? शाहजहां के समय में आया था। JAHANGIR ने बोल देना, यहाँ लिखा है ये पीटर मुंडी इटली जो है आपका, ये शाहजहां के समय में आया था, इटली का यात्री था। ठीक, आगे बढ़ जाते हैं, फ्रांसिस्को पेल्सट डच। देखो फ्रांसिस्को पेल्सट जो है ये डच का यात्री था। कहाँ का था? डच का था, जो JAHANGIR के समय में भारत आया। इसने अपनी पुस्तक रिमांस्ट्री, क्या नाम है, रिमांस्ट्री में JAHANGIR के बारे में जिक्र किया है। तो ये पूछ सकता है आपसे कि डच का पर्यटक यात्री कौन था जो JAHANGIR के दरबार में आया था, तो याद रखना फ्रांसिस्को पेल्सट। अब आ जाते हैं थोड़ा चित्रकार कला के बारे में हम देख लेते हैं JAHANGIR के समय में। तो इस समय में बोला जाता है कि मुगल चित्रकला जो थी अपने चरम सीमा पे थी, मतलब एकदम ऊपर पहुंच गई थी। और इन्हीं के समय में बोला जाए कि कुछ मशहूर चित्रकार थे आपके, उनके बारे में हम देख लें वो कौन थे। उस्ताद मंदूर और अबुल हसन, ये प्रमुख चित्रकार थे इनके दरबार में। किसके? JAHANGIR के दरबार में, ठीक है। जो जिसे JAHANGIR ने अलग अलग उपाधियां दी थी, जैसे नादिर उल अस्त्र किसे दिया था? उस्ताद मंसूर को दिया था। और नादिर उद जमा अबुल हसन को दिया था ये उपाधि। ये याद रखना, ये क्वेश्चन पूछा है, ऐसा नहीं कि उस्ताद मंसूर को JAHANGIR ने कौन सी उपाधि दी, तो नादिर उल अस्त्र और अबुल हसन को नादिर उद जमा, ठीक है, इनसे नवाजा। जो उस्ताद मंसूर थे वह पक्षी विशिष्ट चित्रकार थे, ये भी आप ध्यान रखना। जो मंसूर था वो पक्षियों का जो है चित्रकला बनाता था। और जो आपके अबुल हसन थे, ये व्यक्तियों के चित्र बनाते थे। तो ये क्वेश्चन पूछा है कि पक्षियों का चित्रकार कौन था, तो याद रखना उस्ताद मंसूर। और आपसे पूछे कि व्यक्तियों के चित्रकार कौन थे, तो अबुल हसन, ठीक। अब आ जाते हैं, बढ़ जाते हैं। JAHANGIR एक उच्च कोटि का लेखक था, समालोचक था। उसने अपनी आत्मकथा फारसी भाषा में लिखा है। यह भी आपसे क्वेश्चन पूछा है कि उसने अपनी आत्मकथा किस भाषा में लिखी है, तो फारसी भाषा में लिखी है, जिसका नाम क्या है? तुज्क ए जहांगीरी, ठीक है। ठीक, आगे बढ़ जाते हैं। अब इनके निर्माण के बारे में हम देख लेते हैं थोड़ा सा कि इनका निर्माण कार्य क्या था इनके समय में। तो देखो, एक तो इन्होंने अकबर का मकबरा बनवाया, ठीक, उसके बाद से आप अपनी माँ का मकबरा बनाया। साथ ही साथ इन्हीं के शासनकाल में नूरजहां ने अपने पिताश्री, क्या नाम था उनका, इत्मुद्दौला, इनका मकबरा बनाया, जिसे बेबी आपका बोला, क्या बोला जाता है, बेबी ताजमहल बोला जाता है। याद रखना, एक डाटी ताजमहल होता है, एक बेबी ताजमहल होता है। डाटी ताजमहल कौन है भैया? डाटी ताजमहल वो है जिसे औरंगजेब ने बनवाया था जब उनकी बीबी का जो मकबरा है जो औरंगाबाद में है, ठीक, उसे औरंगजेब ने बनवाया था। तो वो डाटी जो है एक तरह से क्या है, ताजमहल है, और ये जो है आपका बेबी ताजमहल है, ठीक है। इस मकबरे को जब बनाया गया था तो पेत्रा दौरा एक टेक्निक है, उसके द्वारा ये बनाया गया था, पेत्रा दौरा टेक्निक। इसमें क्या होता है बच्चों, जैसे ये बनता है गुंबज इनका, ऐसे मकबरा जो बनाया जाता है तो जो ये दरबार होता है ना, ये दरबार देखो, तो पेत्रा दौरा टेक्निक में क्या होता है, हीरो मोतियों से ये पूरा का पूरा ये सब जड़ा हुआ रहता है, पूरे रत्न इसमें जड़े होते हैं, इसी को बोला जाता है पेत्रा दौरा टेक्निक, ठीक। तो ये हीरो मोती जितने भी रत्न होते हैं उनसे ये जड़ा गया होता है। तो कौन सा किसका बना था, इत्मदौला का मकबरा बना था, और इसी टेक्निक पे आपका आगे चलकर क्या बना, आपका आगरा का ताजमहल बना था, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखना। और खुद का मकबरा भी इसने अपना बनवाया था JAHANGIR ने। तो ये कुछ इसके कंस्ट्रक्शन काम है। और एक और है कौन सा, ये देख लो, गोविंद महल, ठीक है। कौन सा, गोविंद महल, ये कहाँ है, मध्य प्रदेश के दतिया में स्थित है, जो 17 मंजिला महल है। कितना, 17 मंजिला महल है। इसका निर्माण 1614 में राजा वीर सिंह देव ने कराया था, ठीक है। इन्हीं के शासनकाल में राजा वीर सिंह ने गोविंद महल का निर्माण कराया, जो मध्य प्रदेश में है। तो ये कुछ फेमस आपके मेन है। ये इत्मदौला का मकबरा पूछता है क्योंकि ये पित्रा दौरा टेक्निक पे है, ये भी पूछता है किस टेक्निक पे बनाया गया, तो पित्रा दौरा टेक्निक है, ये यूज किया गया है। तो ये आपके JAHANGIR के बारे में पूरा टोटल हो गया कि आपसे कहाँ से कहाँ से क्वेश्चन पूछता है JAHANGIR से, वो मैंने आपको सब कुछ कवर करा दिया, ठीक। एक बात और, अगर आपसे पूछे क्वेश्चन में, जैसे मैंने आपको बताया कि पहला अंग्रेज कौन था जो मुगल दरबार में आया, ठीक है, तो ये नहीं कि कैप्टन हॉकिंस था, विलियम हॉकिंस, वो नहीं था। आपके जो पहला ऐसा व्यक्ति था जो अंग्रेज था जो मुगल दरबार में आया था, वो अकबर के समय में आया था, फिंच आया था, ठीक। वो व्यापार करने के लिए आया था, मगर वो ईस्ट इंडिया कंपनी के थ्रू नहीं आया था, ठीक है। तो इसलिए ईस्ट इंडिया कंपनी के थ्रू कोई पहला व्यक्ति आया मुगल दरबार में, वो था कौन, विलियम्स हॉकिंस। तो इन दोनों बातों पर जो है जब क्वेश्चन पूछे तो उस पर हमेशा गौर करना है कि पहला अंग्रेज पूछ रहा है मुगल दरबार में कौन आया, तो रॉलेन फिंच था। अगर आपके बोले कि पहला ऐसा जो व्यापारिक विदेश यात्री जो मुगल दरबार में कौन आया था, तो विलियम हॉकिंस था, ठीक है, ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से आया था। तो ये आपका JAHANGIR के बारे में डिटेल हो गया। अगला हम सेशन जो है शाहजहां के बारे में लाएंगे। तो तब तक के लिए सभी लोग इस वीडियो को जो लोग लाइक नहीं किए हो लाइक कर दो, शेयर कर दो, और चैनल पे जो लोग नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि आपको जितने भी वीडियो दिए जाते हैं उसके नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं अगले सेशन में शाहजहां को लेकर। धन्यवाद।